Hello everyone, good morning, नमस्कार। 28 अगस्त 2021 और आज के The Hindu Newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसके Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, आप लोगों को नीचे कमेंट करना है, चागोस आइलैंड जो कि अभी न्यूज़ में था, चागोस आइलैंड किस ओशियन के अंदर है या किस ओशियन की के अंदर उसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन। और सेकंड क्वेश्चन इसी से अटैच, और ये किस कंट्री के एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर, यानी ये किस कंट्री से बिलोंग करता है, वो आपको नीचे कमेंट करना है। सबसे पहले बात करेंगे centre to ease path for monetisation. यहाँ पर कई दिन से एक टॉपिक बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड है एसेट मोनेटाइजेशन को लेकर, संपत्ति का मौद्रीकरण आप बोल सकते हैं Hindi में। तो ये पूरा टॉपिक बेसिकली क्या है इसके बारे में पढ़ें, पढ़ेंगे, एक आर्टिकल भी दिया गया। सबसे पहले एसेट मोनेटाइजेशन बेसिकली क्या होता है, एसेट का मतलब संपत्ति और मोनेटाइजेशन का मतलब उसकी मॉनेटरी वैल्यू। ये बेसिकली टर्म क्यों यूज़ की जा रही है बार बार, इसका मतलब ये गवर्नमेंट एक प्लानिंग कर रही है कि ऐसी एसेट, ऐसी संपत्ति, ऐसी प्रॉपर्टी जो कि अनयूज्ड है, जिसकी कोई यूज़ नहीं हो रहा, उसको मोनेटाइज, उसको लीज पर दिया जाएगा और उससे जो पैसा मिलेगा उसको यूज़ किया जाएगा इंफ्रास्ट्रक्चर में। सिंपल सिंपल सी दो बातें इसमें हैं। सबसे पहले, लेकिन इस प्लान को आगे बढ़ाने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट क्या कर रही है, कुछ प्लानिंग कर रही है उसको नॉर्मलाइज करने में, चीज़ों को आसान बनाने के लिए, और इन्वेस्टमेंट के लिए जो रेगुलेशन है उनको थोड़ा सा रिलैक्स किया जाएगा ताकि बड़े लेवल पर इस पर एसेट को मोनेटाइजेशन किया जा सके या अनयूज्ड एसेट को यूज़ किया जा सके मॉनेटरी पर्पज से, राइट। तो यहाँ पर प्लानिंग की जा रही, नीति आयोग प्लान कर रहा है कि 6 लाख करोड़ रुपए का नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन होगा और इसके थ्रू इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। इसमें वेरियस स्टेक होल्डर से बात की जाएगी और वेरियस जैसे RBI है, सेबी है, पीएफआरडीए है, इरडा है या फाइनेंस मिनिस्ट्री, इन सब के बीच में डिस्कशन होगा। इंटर रेगुलेटर कोऑर्डिनेशन को लेकर भी डिस्कशन इसके बारे में होगा। Financial stability and development council को चेयर करते हैं यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर, और उसके अंदर एक तरीके से जल्दी प्लानिंग के प्लानिंग की जा रही है कि जल्द इसके बारे में डिस्कशन होगा। तो एसेट एसेट मोनेटाइजेशन प्लान को लेकर सरकार प्लानिंग करे कि इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट बनाया जाए और इसके अंदर, इसके तहत जो इन्वेस्टमेंट का जो एक प्रोसीजर है वो कंटिन्यू किया जाए। प्लानिंग है कि 5.96 लाख करोड़ या आप मान सकते हैं कि लगभग 6 लाख करोड़ रुपए का एक प्लान होगा नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन, जिसके अंदर अनयूज्ड प्रॉपर्टी, अनयूज्ड जो एक तरीके से आप देखेंगे जो संपत्ति है उसको यूज़ किया जाएगा। और इसमें मेजर जो यूज़ किया जाए या एक तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर में एक काम किया जाएगा वो होगा हाईवेज, गैस पाइपलाइन और रेलवे ट्रैक। यानी जो पैसा सरकार को मिलेगा उसको यूज़ किया जाएगा इंफ्रास्ट्रक्चर में, और इंफ्रास्ट्रक्चर में मेजरली टारगेट किया जाएगा हाईवे बनाने में, गैस पाइपलाइंस और रेलवे ट्रैक्स में। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो इंपॉर्टेंट, तो याद रखिएगा फाइनेंशियल स्टेबिलिटी एंड ये जो एक मीटिंग होती है फाइनेंशियल स्टेबिलिटी एंड डेवलपमेंट काउंसिल की, इसको चेयर करते हैं यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर। कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं, जैसे जीएसटी काउंसिल को भी यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर चेयर करते हैं, तो ये ध्यान रखना कि इस तरह के सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन जो हम देखेंगे या सेकंड टॉपिक आप बोल सकते हैं, दीपार भील भी बोलते हैं, दीपोर भील भी इसको बोलते हैं। असम की एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि न्यूज़ में है, इसको इको सेंसिटिव जोन के रूप में नोटिफिकेशन किया गया और यहाँ पर ये, अ, कई बार न्यूज़ में रहता है एलिफेंट्स को लेकर, एलिफेंट्स के कॉरिडोर को लेकर या एलि-, इस, इस सेंचुरी के अंदर रेलवे ट्रैक को लेकर। तो यहाँ पर इसको एक तरीके से इको सेंसिटिव जोन जो डिक्लेयर किया गया है। और इसके अलावा अगर आप देखेंगे ये एक तरीके से one of the largest fresh water lakes है असम के अंदर और ओनली रामसर साइट है। अगर आप इंपॉर्टेंट बर्ड एरियाज़ के पर्सपेक्टिव से देखेंगे तो ये one of, uh, one of the largest fresh water lakes है असम की और इसके अलावा ओनली रामसर साइट है असम स्टेट के अंदर, तो ये मेंशन किया गया। यहाँ पर अगर आप इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन को देखेंगे तो ये दीपोर बील जो है ये इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन आपको देखने को मिलेगा। 2021 में जब प्रीलिम्स होने वाला है तो उसके अंदर bird life sanctuary, national park या अगर आप टाइगर रिजर्व, एलिफेंट रिजर्व भी कई बार न्यूज़ में रहते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे यूनेस्को के मैन एंड बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर जो वर्ल्ड, जो साइट्स है वो वर्ल्ड हेरिटेज साइट, ये सारी की सारी चीज़ें जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस लिस्ट को एक बार ज़रूर देखना और इसमें इवन, अ, जो बड़ी और छोटी इन द सेंस की लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट जो है वो भी आप इसमें देखेंगे। इसके बाद एडिटोरियल पार्ट के बारे में डिस्कस करेंगे। तीन एडिटोरियल हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले फील्ड टू द नाइन्स करके एक टॉपिक दिया गया लेफ्ट हैंड साइड। ये आर्टिकल बेसिकली सुप्रीम कोर्ट में रिसेंटली नाइन जजेस को जो है वो अपॉइंट करने को लेकर अप्रूवल दे दिया गया है प्रेसिडेंट साहब के द्वारा, तो उसके बारे में एक आर्टिकल है। ल-, इसके जस्ट नीचे नियर एंड प्रेजेंट यानी काबुल एयरपोर्ट पर जो अटैक हुआ ये भारत के लिए कैसे प्रॉब्लमेटिक है या भारत के लिए क्या चीज़ें इससे सीखनी चाहिए उसके बारे में है। इसके अलावा राइट हैंड साइड एक टॉपिक जो कि इस इन दिनों में काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है वो है asset monetization execution is the key. तो ये आर्टिकल हम डिटेल में पढ़ेंगे। ये दो आर्टिकल हम जो है ब्रीफ में पढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि, अ, इसके बारे में जनरली जो स्टोरी है वो हमने पहले से पढ़ी, जो नया कंसेप्ट उसको ऐड करके हुए करते हुए आगे बढ़ेंगे। पहली बात यहाँ पर मेंशन किया गया सुप्रीम कोर्ट में इतने बड़े लेवल पर वैकेंसीज का फिल करना ये रेयर भी है क्योंकि कई दिनों से सुप्रीम कोर्ट के अंदर वैकेंसी जो है वो पेंडिंग थी। तो नाइन जजेस को जो है वो, अ, कोलिजियम सुप्रीम कोर्ट का एक प्रोसीजर होता है जिसके अंदर जजेस ये डिसाइड करते हैं कि कौन आने वाले, अ, एक तरीके सुप्रीम कोर्ट के अंदर जजेस इनको बनाया जाए। तो उनके अंदर नाइन जजेस के नेम मेंशन करे गए जिसमें तीन महिलाएं होंगी, एक लॉयर होंगे जिनको एलिवेट किया गया। यानी जनरली होता है कि सु-, अ, हाई कोर्ट के जजेस को ही सुप्रीम कोर्ट में एंट्री करवाई जाती है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर एंट्री करते हैं। लेकिन, अ, कई बार रेयर केसेस में जो सीनियर मोस्ट लॉयर्स होते हैं उनको भी इंक्लूड किया जाता है। तो इसमें एक, अ, लॉयर साहब उनको भी इंक्लूड किया गया, एलिवेट किया गया है। और बहुत ही रेयर होता है एलिवेशन, अ, जो रे-, जो लॉयर्स हैं, कम बार देखने को मिलता है, हर बार देखने को नहीं मिलता। केवल सिक्स टाइम ऐसा हुआ जब ये लॉयर्स के रूप में अपॉइंट किए गए। इनके अंदर एक महिला जो जिसकी पॉसिबिलिटीज़ है कि वो आने वाले टाइम में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी बन सकती। इस टाइम सुप्रीम कोर्ट की जो स्ट्रेंथ है वो है थर्टी फोर और थर्टी थ्री तक इसमें टोटल, यानी केवल एक वैकेंसी जो है वो खाली होगी। जो यहाँ पर आप देखेंगे जस्टिस बी वी नागरत्ना, ये एलिवेट जो की गई है, ये पहली चीफ जस्टिस हो सकती इंडिया की, ये पॉसिबिलिटीज़ है। हो सकती इसका मतलब क्या है कि अगर आप सीनियरिटी के बेसिस पर या जो एक तरीके से एज क्राइटेरियाज है उन सब के बेसिस पर देखे जाए तो पॉसिबिलिटीज़ है कि ये चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हो सकती पहली महिला, राइट। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे बार काउंसिल के थ्रू डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो ऑनर किया गया additional solicitor general P S Narasimha, इनको एवोल्यूट किया एक तरीके से, सॉरी एलिवेट किया गया है। इसके अलावा कुछ क्वेश्चन भी है, कुछ सवाल भी है कि क्या इसमें डाइवर्सिटी तो देखने को मिली कि अलग अलग हाई कोर्ट्स के जजेस को इंक्लूड किया गया है, लेकिन कुछ सवाल भी इन्होंने पूछे हैं कि अगर आप सीनियर मोस्ट जजेस का एक क्वेश्चन पूछते हैं तो chief justice of Tripura high court जो है अकिल कुरैशी, इनको क्यों ऐड नहीं किया गया? ये एक क्वेश्चन सरकार से, कॉलेजियम से भी पूछा गया या सरकार से मान लीजिए, कॉलेजियम ही होता है क्योंकि सरकार सिर्फ अप्रूवल देती है, सरकार को सिर्फ एक तरीके से स्टैंप लगाना होता है मोस्टली, कॉलेजियम को डिसाइड करना है किन को जजेस के रूप में वो देखना चाहते हैं। इनके अलावा यहाँ पर एक क्वेश्चन भी कि ओपेक कॉलेजियम सिस्टम की तरह इन्होंने काम किया, ओपेक इन द सेंस की अस्पष्ट, क्लियर नहीं होना कोई चीज़ है ना। इसके अलावा सोशल और रीजनल रिप्रेजेंटेशन को और ज़्यादा पेस मिलती है अगर उनको इंक्लूड किया जाता है, क्योंकि वो सीनियर मोस्ट जजेज के रूप में उनको देखा जाता है। तो एक अलग प्रिज्म है हर चीज़ को देखने का, इनका एक अलग नज़रिया आर्टिकल्स के पर्सपेक्टिव में देखने को। इसके अलावा इसके जस्ट नीचे एक आर्टिकल है नियर एंड प्रेजेंट करके, और ये आर्टिकल रिसेंट में जो काबुल एयरपोर्ट पर अटैक हुआ उसके बारे में है। इंडिया को जो नेबरहुड के अंदर यानी अफगानिस्तान के अंदर जो भी एक्टिविटीज़ हो रही है उस पर नज़र रखनी पड़ेगी और उसका डेफिनेटली भारत पर असर भी होगा। जैसे काबुल एयरपोर्ट पर अटैक हुआ, काबुल एयरपोर्ट पर अटैक की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है इस्लामिक स्टेट खुरासान, यानी इस्लामिक स्टेट की ही एक ब्रांच, इस्लामिक स्टेट वो ऑर्गेनाइजेशन जो कि one of the deadly terrorist organisation consider किया जा सकता है, क्योंकि इराक और सीरिया के अंदर जो उसने तबाही मचाई थी उसका आपको पता होगा। इससे पहले अगर आप देखेंगे रिसेंटली एक न्यूज़ आई थी कि अफ्रीका की कई सारी कंट्री, अगर आप वेस्टर्न अफ्रीकन कंट्रीज़ में जाएंगे और ख़ासकर नॉर्थ वेस्टर्न वाला जो पार्ट है जिसमें माली, नाइजीरिया, इस वाले जो पार्ट है इसमें सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट आपको देखने को मिलेगा। इनके अलावा यहाँ पर एक और एक तरीके से अश्योरेंस की बात जो तालिबान बोलता है कि तालिबान कभी भी अपनी ज़मीन को यानी अफ़गानिस्तान की ज़मीन को किसी भी टेररिस्ट ग्रुप के लिए यूज़ नहीं होने देगा, लेकिन इस तरह के अटैक जो है ये सेम चीज़ें बोलते हैं। एक वर्ड यूज़ किया जाता है कि तालिबान अपने वर्ड्स के साथ भी गेम खेलता है, यानी जो बोलता है ठीक अपोजिट, यानी डुप्लिसिटी जैसी चीज़ें, यानी कपट जैसी चीज़ें देखने को मिलती है, क्योंकि जो जो वर्ड तालिबान ने बोले हैं, जब अगर पीस के बारे में बात होगी तो ठीक उसी दिन उसी टाइम जो है वो एक तरीके से बॉम्ब ब्लास्ट होता है प्रेसिडेंशियल पैलेस के बाहर। इसके अलावा ये बोलते हैं कोई ज़मीन जो है वो यूज़ नहीं करने देंगे टेररिज्म को, लेकिन ठीक उसके बाहर काबुल एयरपोर्ट के बाहर हंड्रेड लोगों की हत्या कर दी जाती है टेररिस्ट अटैक के अंदर। तो ये एक हाइपोथेटिकल एक सिचुएशन क्रिएट करती है या डुप्लिसिटी जो है वो तालिबान की नज़र आती है। इसी कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखेंगे इस अटैक की रिस्पॉन्सिबिलिटी अटैक की रिस्पॉन्सिबिलिटी भले ही इस्लामिक स्टेट ने ली हो, लेकिन बहुत सारे यहाँ पर टेररिस्ट जो है या ऑर्गेनाइजेशन एक्टिव है, जिसमें हक्कानी ग्रुप है, जैसे मोहम्मद है, लश्कर तैयबा, इस तरह के ग्रुप्स के बारे में नॉलेज है कि वहाँ पर इन इनको एक तरीके से बेनिफिट हुआ, क्योंकि बहुत सारे जो इनके फाइटर्स थे वो जेल के अंदर बंद थे, लेकिन तालिबान सरकार बनने के बाद उनको रिलीज़ किया गया या रिलीज़ किया जा रहा है। इसके अलावा भारत के लिए चैलेंजिंग क्यों है? क्योंकि भारत तीन तरफ से एक तरीके से चैलेंज फेस कर रहा है। पहला, इस तरह के टेररिस्ट के के साथ डील करना, दूसरा पाकिस्तान और चाइना, इन दोनों का एग्रेशन अपने आप में बॉर्डर एरिया में, तो डेफिनेटली भारत के लिए जम्मू एंड कश्मीर स्टेट और लद्दाख ये वाला पार्ट काफ़ी सेंसिटिव होने वाला और काफ़ी चैलेंजिंग भी होने वाला है सिक्योरिटी फोर्सेज के लिए। तो इसको अलार्मिंग सिचुएशन की तरह कंसिडरेशन करना पड़ेगा और अप्रोप्रिएट स्टेप जो है वो गवर्नमेंट के द्वारा, DEFENCE फोर्सेज के द्वारा लेने पड़ेंगे ताकि इस तरह कोई भी इन्फिल्ट्रेशन ना हो। इनके अलावा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर भारत, क्योंकि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर भी है और इस बार प्रेसिडेंट भी है अगस्त महीने का, तो भारत को यूज़ करना चाहिए और तालिबान चैलेंज के अगेंस्ट इस पावरफुल बॉडी में एक तरीके से हेल्पलेस की तरह नहीं होना चाहिए। इनके अलावा भारत जो है एक तरीके से आप देखेंगे जो तालिबान सैंक्शन कमेटी है उसका चेयरमैन भी है, जिसमें 135 तालिबान मेंबर की लिस्ट है, तो भारत को इसमें फंक्शन करना पड़े, करता रहना पड़ेगा, क्योंकि अगर इन टेररिस्ट से कुछ भी सैंक्शन या प्रतिबंध आसान हुआ, इसमें ट्रैवलिंग को लेकर, फंडिंग को लेकर, वेपन को लेकर, तो डेफिनेटली और ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाली है। इसके अलावा यहाँ पर यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की मीटिंग होगी अगले महीने पे और भारत की तरफ से भारत के प्रधानमंत्री इसमें पार्टिसिपेशन करेंगे। इनके अलावा क्वाड समिट भी होने वाली है। तो उम्मीद की जा रही है कि आने वाले टाइम में भारत एक स्पेसिफिक पॉलिसी अफगानिस्तान को लेकर फॉर्मुलेट कर सकता है। हालांकि एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर साहब ने ये स्टेटमेंट दी कि वेट एंड वॉच की पॉलिसी में, यानी भारत सरकार चीज़ों को देख रही है और उसके बाद ही डिसीजन लेगी कि क्या अफगानिस्तान में जो तालिबान सरकार है उसको रिकग्नाइज़ किया जाए नहीं किया जाए। इसको लेकर भी एक न्यूज़ जो है वो आज आई, उसके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे। इसके अलावा राइट हैंड साइड जो मेजर एडिटोरियल मैं कहूँगा एसेट मोनेटाइजेशन को लेकर। एसेट मोनेटाइजेशन यानी पूंजी, सॉरी संपत्ति का मौद्रीकरण, यानी एक वैल्यू है, एक आप देखेंगे संपत्ति है, प्रॉपर्टी है, मान लेते हैं कि कोई एयरपोर्ट है जो खाली पड़ा, यूज़ नहीं हो रहा है, तो उस एयरपोर्ट को लीज पर दे देना, 30 साल के लिए मान लेते हैं या 50 साल के लिए मान लेते हैं, तो उस कॉन्टेक्स्ट में जो पैसा उस लीज का मिलेगा उसको यूज़ किया जाएगा इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने में। ये सिंपल सी बात है। लेकिन इस प्लान को, को लेकर सरकार को क्या चीज़ें चाहिए? पहली बात, एक एसेट मोनेटाइजेशन मॉनिटरिंग अथॉरिटी की ज़रूरत होनी चाहिए, उसको बनाया जाना चाहिए, क्योंकि ये एवोल्यूट करेगा। यानी जो प्लानिंग कर रहे हैं कि हम एक प्लानिंग तो कर ही रहे हैं कि हमने एसेट मोनेटाइजेशन करना है, लेकिन उसको एवोल्यूट भी किए कि हम लोग जो प्लानिंग कर रहे हैं वो सही तरीके से काम कर रही है कि नहीं कर रही, राइट। तो गवर्नमेंट ने अनाउंस किया कि एम्बिशियस प्रोग्राम की तरह एसेट मोनेटाइजेशन को लेकर, संपत्ति के मौद्रीकरण को लेकर और 6 ट्रिलियन रुपीज़ का ये प्लान होगा, यानी लगभग 6 लाख करोड़ रुपए का एक अमाउंट सरकार को मिलेगी। ये ज़रूर ज़रूरी है क्योंकि इस टाइम सरकार के सामने चैलेंज है गवर्नमेंट फाइनेंस को लेकर, पैसे की कमी। मान लीजिए कोविड नाइन्टीन को ने डेफिनेटली भारत को, भारत सरकार को और भारत की अर्थव्यवस्था को बुरी तरीके से प्रभावित किया है। उस कॉन्टेक्स्ट में ये ज़रूरी है कि जो हम लोग एसेट मोनेटाइजेशन करेंगे ये अच्छा स्टेप है, लेकिन इसको लेकर जो चैलेंजेस हैं उसको भी ध्यान रखना पड़ेगा। इसके अलावा यहाँ पर आप कई सारी चीज़ों को इन देखेंगे, जैसे बहुत सारे सेक्टर जिसमें रोड, कोल माइंस, इनके अलावा इसके कॉन्टेक्स्ट में लीज पर देने के कॉन्टेक्स्ट में जो पैसा मिलेगा सरकार को वो कहीं ना कहीं डेफिनेटली बेनिफिट करेगा। प्राइवेटाइजेशन और यहाँ पर आप देखेंगे लीज पर देने या मोनेटाइजेशन में डिफरेंस है, क्योंकि यहाँ पर एक समय के बाद प्रॉपर्टी वापस सरकार के पास आ जाएगी, लेकिन निजीकरण जो होगा यानी किसी अगर सेक्टर को प्राइवेट कर, कर दिया जाता है तो सरकार के पास वो हिस्सेदारी वापस नहीं आती, राइट। हाँ, नेशनलाइजेशन हो सकता है लेकिन रेयर केसेस में, राइट। इनके अलावा कई सारे सेक्टर जहाँ पर सरकार फंक्शन कर सकती है, लेकिन तीन मेन सेक्टर है जिसमें रोड्स है, रेलवे और पावर है। इनके अलावा airport, sports, telecom, stadiums, power transmission, ये भी कहीं ना कहीं यूज़ हो सकते हैं। पहली बात, ये अंडर यूटिलाइज एसेट को ही इसमें यूज़ किया जाए, या जैसे अंडर यूटिलाइज का मतलब है कि ऐसी एसेट, ऐसी परिसंपत्ति, ऐसी संपत्तियां जिसका यूज़ नहीं की हो रहा है, या एक तरीके से वो डल की तरह है, या आप देखेंगे उसका कोई यूटिलाइजेशन नहीं हो रहा, तो उसको इसके अंदर यूज़ किया जाए। तो इसमें दो इंपॉर्टेंट बात हैं। पहला, फोकस किया जाए अंडर यूटिलाइज एसेट को लेकर। दूसरा, मोनेटाइजेशन जो है वो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू जो है वो हो और इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट के थ्रू हो। तो ये कुछ चीज़ें हैं। जैसे सपोज करिए एक एयरपोर्ट या stadium empty piece of land है या यूज़ ही नहीं हो रहा है, अनयूज्ड है, तो उसको सरकार जो है लीज पर दे देगी प्राइवेट प्लेयर्स को, और वो सरकार को पैसा देंगे, उस पैसे से सरकार बनाएगी इंफ्रास्ट्रक्चर और प्राइवेट प्लेयर्स को भी बेनिफिट होगा। तो दोनों के लिए ये विन विन सिचुएशन है। प्राइवेट प्लेयर्स को एक तरीके से एसेट के कॉन्टेक्स्ट में उनको, उनको एक तरीके से मदद मिलेगी, तो ये दोनों के लिए सरकार को भी पैसा मिलेगा और प्राइवेट इन्वेस्टर को भी बेनिफिट होगा। इसके अलावा यहाँ पर वेल यूटिलाइज करना पड़ेगा। मान लेते हैं कि एक अगर ऐसी प्रॉपर्टी है जो यूज़ नहीं हो रही, लेकिन अगर मान लेते हैं कि ऐसी प्रॉपर्टी होगी जो बहुत ज़्यादा यूज़ हो रही है तो उस कॉन्टेक्स्ट में क्या होगा, ये कुछ क्वेश्चंस भी है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे वैल्यूएशन एंड इश्यूज़ को लेकर एक कंसर्न भी है। जैसे मान लेते हैं कि आज भारत की इकोनॉमी 2021 में 28 अगस्त 2021 को भारत की सिचुएशन एक डिफरेंट हो सकती है इकोनॉमी इकोनॉमिक्स पर्सपेक्टिव से, लेकिन 30 साल बाद क्या ये सिचुएशन सेम रहने वाली है? बिल्कुल नहीं। तो इसमें बोला गया कि बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करेगा कि हमारी इकोनॉमी कैसे ग्रोथ ग्रोथ करती है, व्हीकल्स का प्राइस क्या होगा, फ्यूल का प्राइस अगले तीस साल में क्या होने वाला है। तो ये कई सारे क्वेश्चन हम लोगों के सामने भी होने वाले हैं, राइट। इनके अलावा अगर आप देखेंगे जो बिडर्स होते हैं, या क्योंकि अगर आप इसको एक तरीके से ऑक्शन होगा, मान लेते हैं कि एक पर्टिकुलर प्रॉपर्टी उसको मोनेटाइजेशन करना है, तो उसमें बहुत सारे बिडर्स हो सकते हैं, बहुत सारे जो बोली लगाने वाले हो सकते हैं। तो अगर इसके इम्पैक्ट को अज्यूम किया जाए तो इसमें आप देखना पड़ेगा कि लार्ज नंबर ऑफ बिडर्स से कैसे डील करना है, एफिशिएंसी को लेकर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि ये प्रॉपर्टी को ले और तीस साल बाद जब वापस करे तो प्रॉपर्टी की वैल्यू ही इतनी ना रहे और उसको गवर्नमेंट को ज़बरदस्ती सेल करना पड़े। दूसरा तरीका क्या हो सकता है, गवर्नमेंट क्रिएट कर सकती है इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट को, और जो मोनेटाइजेशन एसेट हो गए वो इसमें ट्रांसफ़र की जा सकती है। तो ये कुछ तरीके हो सकते हैं जिसके थ्रू सरकार अल्टरनेट की तरह यूज़ कर सकती है। इनके अलावा अगर आप सरकार के दूसरे रूट्स के बारे में बात करें कि अगर पीपीपी रूट पे भी करना है तब भी एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है इन इन्वेस्टमेंट, जो ये वाला जो पोर्शन इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट के थ्रू, यानी इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट के थ्रू, राइट। इनके अलावा अगर आप इसे पूरे कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे जो अंडर यूटिलाइज एसेट है वही यूज़ इसमें प्रायोरिटी में रखनी होगी, और monetization asset monetization monitoring authority जो है बनाई जा सकती है ताकि एक कंपटीशन बना रहे, जो ये एसेट लीज पर दी जाएगी इनकी वैल्यूएशन बनी रहे, इनका एवेल्यूएट किया जा सके और उसके बेसिस पर गवर्नमेंट डिसीजन ले कि किस तरीके से स्टेप जो उठाए जा सकते हैं इस पर्टिकुलर प्रोग्राम को लेकर या इनिशिएशन को लेकर, राइट। तो ये तीन एडिटोरियल जो है मेजर एडिटोरियल है। एक एडिटोरियल आप पढ़ सकते हैं, केरला's राइजिंग कोविड नाइन्टीन केसेस करके एक्सप्लेन किया गया है ये वाला आर्टिकल। ये वाला जो आर्टिकल हमने पढ़ा है अभी, तो इसके बारे में मैं पर्सनली चाहता हूँ कि ये एडिटोरियल आप भी एक बार पढ़ें, डिटेल में पढ़ें, और ये आपको Pdf मिलेगी, इसको पूरा ओपन करना और आराम से इसको पढ़ना, ठीक है। तो एक सेल्फ स्टडी भी इसको ले, इसको लेकर करनी है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे जलियांवाला बाग मेमोरियल रिनोवेटेड किया गया है। जलियांवाला बाग अगर आपने हिस्ट्री पढ़ी होगी तो डेफिनेटली इसके बारे में नहीं जानते होंगे, अगर नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं तेरह अप्रैल 1919 को एक इवेंट हुआ जहां पर बड़ी संख्या में लोगों की हत्या कर दी गई थी। तो जलियांवाला बाग अमृतसर का एक, अमृतसर के अंदर है, वहाँ पर एक मेमोरियल बनाया गया है, राइट, और उसको डेडिकेट किया जाएगा प्राइम मिनिस्टर के द्वारा नेशन को। इनके अलावा इस जलियांवाला बाग के अंदर अगर आप देखेंगे तो शहीदी वेल भी है। शहीदी वेल का मतलब क्या है कि वहाँ पर एक ऐसा कुआं जहाँ पर लोगों ने अपनी जान बचाने के लिए एक तरीके से अपने आप को अपने अपनी कुर्बानी दे दी थी, जिसको शहीदी भी हम बोल सकते हैं। और इस एक तरीके से जलियांवाला जो नरसंहार या हत्याकांड था उसको लेकर एक कमेटी भी बनी थी। हालांकि क्योंकि ब्रिटिश रूल था तो बहुत ज़्यादा एक्शन नहीं लिया गया उनके अगेंस्ट। इवन ये भी कंसिडर किया गया कि जनरल डायर जो थे उन्होंने उनको लोगों ने सपोर्ट किया, फंडिंग करी, ये सारी चीज़ें हुई। तो बहुत ही ख़राब ये भारत के इतिहास का घटना है। और उसके बाद आप देखेंगे कि बहुत सारे नेशनल फ्रीडम फाइटर्स ने अपनी जो टाइटल्स थे उनको लीव कर दिया था, छोड़ दिया था। तो भारत के इतिहास में एक ब्लैक डे की तरह है तेरह अप्रैल 1919, जब जलियांवाला हत्याकांड हुआ। बड़ी संख्या में छोटे-छोटे बच्चों को भी या महिलाओं को, सीनियर सिटीजन्स को वहाँ पर हत्या कर दी गई थी। इसके बाद पेज नंबर नाइन पे अगर हम देखेंगे, पहली बात यहाँ पर मेंशन किया गया है अफगानिस्तान सिचुएशन को लेकर इंडिया की क्या स्टेटमेंट है। तो इंडिया इस पूरे प्रोटोकॉल में मान सकते हैं, इस पूरे प्रोसीजर के अंदर क्या सोच रहा है उसके बारे में बात करेंगे। भारत ने बोला कि अफगानिस्तान के अंदर सिचुएशन जो है वो अनसर्टेन है, अभी कोई निश्चितता नहीं है कि क्या होने वाला है क्या नहीं। दूसरा, सरकार से जब सवाल पूछा गया कि क्या आप तालिबान गवर्नमेंट को रिकग्निशन कर रहे हैं या सर, वहाँ की सरकार को जो है या तालिबान को मान्यता दे रहे हैं, तो इसमें एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री की तरफ से बोला गया कि ये जंपिंग द गन है। जंपिंग द गन क्या मतलब का सिंपल सा एक मतलब है कि बहुत जल्दबाजी में डिसीजन लेने वाला स्टेप होगा अगर ये स्टेप जो है उठाया गया। तो यहाँ पर इसी चीज़ को लेकर डिस्कशन किया गया, इसी चीज़ को लेकर क्वेश्चनिंग एंड आंसरिंग के बारे में बात की जाती है। पहली बात यहाँ पर ये बोला गया कि अफ़गानिस्तान के अंदर अभी कोई क्लैरिटी नहीं है कि कौन सरकार वहाँ पर बनाएगा कि नहीं बनाएगा। इनके अलावा वहाँ पर कौन रिप्रेजेंटेशन होगा गवर्नमेंट की तरफ से, उसके बाद ही इन सारे चीज़ों को लेकर आंसर किया जा सकता है। और अगर भारत जल्दबाजी में तालिबान को कहीं ना कहीं रिकग्निशन देता है तो उस कॉन्टेक्स्ट में ये कहीं ना कहीं एक जंपिंग द गन जैसी सिचुएशन होगी और फ्लूइड सिचुएशन जो क्रिएट कर सकती है। तो ये लोग बोल, भारत सरकार की तरफ से बोला गया है कि हम लोग इस पूरे रीजन में यानी अफगानिस्तान के अंदर जो सिचुएशन है उसको मॉनिटर कर रहे हैं और वेरियस पार्टनर कंट्रीज़ के साथ सिचुएशन को एनालिसिस करने के बाद ही डिसीजन जो है वो लिया जाएगा। हालांकि जो एवैक्यूएशन प्रोग्राम भारत की तरफ से उसमें कुछ प्रॉब्लम्स भी आई, बट वो कंटिन्यू इसको बारे, बारे में बताया गया कि लगातार ये कंटिन्यू रहेगा। और ई वीज़ा के बारे में भी बताया गया कि ई इमरजेंसी वीज़ा जो है वो ओपन रहेगा उन अफगान नागरिकों के लिए जिन्होंने सपोर्ट किया है bilateral relation between India and Afghanistan को लेकर, राइट। ये कुछ चीज़ें हैं जिसके बारे में क्लैरिफिकेशन दिया गया गवर्नमेंट के द्वारा।
इसके बाद पेज नंबर टेन पे हम देखेंगे इंडियन एस्ट्रोफिजिक्स के अंदर एक इवेंट होता है जिसके अंदर थ्री जंबो ब्लैक होल जो है मर्ज हुए। ये रेयर केसेस देखने को मिला, तो इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे बेसिकली है क्या। ब्लैक होल्स एक इंपॉर्टेंट इवेंट है, आप देखेंगे एस्ट्रोफिजिक्स के अंदर भी आप पढ़ेंगे, ज्योग्राफी के अंदर भी पढ़ेंगे ब्लैक होल्स के बारे में। अगर आप ब्लैक होल के बारे में सिंपली देखेंगे तो ब्लैक होल बेसिकली इतना स्ट्रॉन्ग एक रीजन है, ग्रेविटी अगर आप देखेंगे वहाँ पर तो वहाँ पर कोई भी इससे नहीं बच सकता, इवन लाइट भी इससे पास नहीं हो सकती। ये इसकी एक स्ट्रॉन्ग ऑब्जर्वेशन, इसको बोला जाता है ब्लैक होल्स। तो यहाँ पर ये एक टीम जो ऑब्जर्व कर रही है कि दो galaxies N G C double seven three three और N G C double seven three four इनके मर्जिंग को लेकर और इनके अलावा अनयूजुअल एमिशन की तरह देखने को मिलता है इस पूरे घटनाक्रम में। तो ये एक रेयर इवेंट हुआ है जिसके बारे में बताया गया। ये थोड़ा टॉपिक जो थोड़ा डिफिकल्ट भी लगता है क्योंकि इस तरह के टॉपिक्स के बारे में जनरली हम लोग नहीं पढ़ते, खासकर Hindi मीडियम के बच्चे, राइट। इनके अलावा इसके अंदर कुछ चीज़ें मेंशन करेगी, जैसे ये तो आप देखें दो गैलेक्सीज है और इसके अलावा तीन जो गैलेक्सीज है एक तरीके से ब्लैक होल्स के अंदर मर्जर के एक इवेंट, रेयर इवेंट जो है वो स्पॉट किया गया है। इनमें कुछ खास बात क्या है या इसके अलावा ये इवेंट क्यों इंपॉर्टेंट होता है। जनरली हम लोग पढ़ते हैं कि एस्ट्रोनॉमी के अंदर जैसे सोलर सिस्टम पढ़ते हैं कि Mercury is closer, Jupiter is far, और इसी तरीके से नेबरहुड में एंड्रोमेडा गैलेक्सी जो है ये भी आपको लगेगा कि इसको कंपेयर करें तो आपको लगेगा कि ये क्वाइट फार है, बट अगर आप यूनिवर्स के साइज़ को कंपेयर करेंगे तो आपको बहुत क्लोज ये नियर बाई गैलेक्सीज की तरह कंसिडरेशन किया जाएगा। अब ये इवेंट क्यों हुआ, ये भी एक इंपॉर्टेंट सवाल है। तो इसमें बोला गया कि ये बताया गया, एक्सप्लेन किया गया जो प्रेस रिलीज़ की गई कि इन गैलेक्सीज का जो कोलाइड है या मर्जर जो होना है ये डेफिनेटली क्लोजर हुआ क्योंकि transferring the kinetic energy to the surrounding gases, यानी नाइटिक एनर्जी ट्रांसफ़र करेगी सराउंडिंग गैसेज के, के द्वारा और उसके बाद ये पूरा का पूरा इवेंट हुआ। इसकी वजह से ये रीजन जो है वो ये बताया गया कि इसकी वजह से ये सारी चीज़ें हुई। हालांकि पहले भी इस तरह के इवेंट्स हुए हैं, पहले जनरली पेयर में या दो ब्लैक होल जो मर्ज होते थे, लेकिन अगर तीन इस तरह के जंबो ब्लैक होल्स मर्ज हो रहे हैं तो ये एस्ट्रोफिजिक्स के अंदर एक न्यू इवेंट्स की तरह कंसिडरेशन जो है वो किया जाएगा। इसके बाद इसके जस्ट नीचे एक इन्फॉर्मेशन है, इंडिया ने ऐड करी है 557 new species to faunal wealth in 2020 says Geological Survey of India. ये एक स्टेटमेंट दी गई है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा और इसमें आप देखिए वेरियस स्पीसीज़ के बारे में मेंशन किया गया। इन स्पीसीज़ के नेम काफ़ी डिफिकल्ट से भी है, ज़रूरत भी नहीं है पढ़ने की, अगर कोई स्पेसिफिक हो तो वो मेंशन कर सकते हैं, लेकिन इनके जो नेम है ये कन्फ्यूजन क्रिएट कर सकते हैं। फिर भी आप इनको अगर आप देखेंगे ये आप पढ़ सकते हैं। UPSC में जनरली अगर आपने देखा होगा कि स्पीसीज़ के मामले में जो क्वेश्चनिंग होती है उसमें क्वेश्चनिंग का जो
तरीका रहता है उसमें खासकर एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर जो आती हैं या क्रिटिकल एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर आती है, उन पर सबसे ज़्यादा क्वेश्चनिंग होता है। स्पीसीज़ में अगर आप सारे स्पीसीज़ को याद करेंगे तो ये नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि देख ले, देख सकते हो देख लेना। जैसे शालाजार करके स्नेक जो है ये न्यूज़ में रहा था, तो इसके बारे में कुछ न्यू इवेंट चीज़ें या न्यू चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे हिमालयन हाइडल प्रोजेक्ट को लेकर ये मिनिस्ट्री ने बोला कि सेवन हिमालयन हाइडल प्रोजेक्ट जो है वो लगाए जाएंगे। और हिमालय में अगर आप देखेंगे हिमालयन रीजन के अंदर चाहे वो जम्मू एंड कश्मीर है, हिमाचल प्रदेश, लद्दाख या उत्तराखंड है या नॉर्थ ईस्ट वाला जो पार्ट है, इस कॉन्टेक्स्ट में रिसेंट में आपने कई सारी चीज़ें देखी होगी, फ्लडिंग हो, क्लाउड बर्स्ट हो, और यहाँ पर जो फोटोग्राफ है ये एक तरीके से लोगों को बचाने के लिए राहत कार्य जो है या तपोवन प्रोजेक्ट के अंदर फरवरी 2021 के अंदर जो घटना हुई थी उसके मामले में ये यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो यूनियन मिनिस्ट्री की तरफ से बोला गया कि कुछ प्रोजेक्ट्स को इन्होंने अप्रूवल दी है, हाइड्रो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट को। इस चीज़ को लेकर जो एनवायरमेंटलिस्ट हैं, जो पर्यावरणवादी एक तरीके से संरक्षण करने वाले लोग हैं, वो ये बोल रहे हैं कि जब पहले से आपको पता है कि पूरा का पूरा हिमालयन रीजन फ्रेजाइल है, उस कॉन्टेक्स्ट में आप कैसे इस तरह के कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ को प्रमोट कर सकते हैं। या आप देखेंगे तपोवन के अंदर जो 512 मेगावाट प्रोजेक्ट था वो डैमेज हुआ क्योंकि वहाँ पर इस तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाया गया और क्लाउड बर्स्ट, अर्थक्वेक, इसके अलावा यहाँ पर फ्लडिंग, ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है। उस कॉन्टेक्स्ट में भी क्या एनवायरमेंटल क्लियरेंस की एक तरीके से इनको दी गई और किस बेसिस पर आपने एक तरीके से प्रोजेक्ट को इनिशिएट करने के बारे में प्लानिंग करी है, ये कुछ सवाल है गवर्नमेंट से। और ये ऐसा लगता है कि इलॉजिकल आप इग्नोर कर रहे हैं और उसका इग्नोरेंस का रिजल्ट क्या होता है ये हमने कई बार देखा है, क्योंकि उत्तराखंड के अंदर केदारनाथ के अंदर जो फ्लड आई थी उसने एक तरीके से पूरी दुनिया को एक मैसेज भी दिया था कि हमें बहुत सावधान रहना पड़ेगा जब हम डेवलपमेंट करेंगे, और इस तरीके से प्रोजेक्ट्स को बनाना बिना किसी प्रॉपर एवोल्यूशन के डेफिनेटली चैलेंजिंग होने वाला इकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से और इकोलॉजिकल फ्रेजाइल उत्तराखंड के अंदर। इसके बाद World Affairs का जो पेज है, World Affairs में पर्टिकुलर कोई खास इन्फॉर्मेशन नहीं है, डे टू डे इन्फॉर्मेशन जो चलती रहती है। यहाँ पर इनके इन्होंने एक्सप्लेन किया, एक्सप्लेन के अंदर क्या एक्सप्लेन किया कि इस्लामिक स्टेट खुरासान प्रोविंस जो है वो आ, कितना एक तरीके से आप देखेंगे आ, कि खुरासान प्रोविंस के बाद सॉरी इस्लामिक स्टेट जो है इसके बारे में डिटेल में बताया गया जो अफगानिस्तान के अंदर एक्टिव एक्टिव है, जो रिस्पॉन्सिबल था काबुल एयरपोर्ट पर अटैक को लेकर। देखिए यहाँ पर आप फोटोग्राफ देखेंगे ये फोटोग्राफ ऐसे नहीं लगते कि किसी एयरपोर्ट के फोटोग्राफ है, जिस हिसाब से यहाँ पर कंडीशन है। ये देखिए यहाँ पर, तो डेफिनेटली काबुल के अंदर, अफ़गानिस्तान के अंदर सिचुएशन जो वो इतनी आसान नहीं है और सिक्योरिटी फोर्सेज के लिए भी डेफिनेटली एक चैलेंजिंग सिचुएशन है। इसके अलावा तालिबान चाहता है कि अब एयरपोर्ट को काबुल जो, सॉरी, टर्की जो है वो रन करे, टर्की उसको मॉनिटर करे। फिलहाल जो यूनाइटेड स्टेट के कंट्रोल में है और यूएस एवैक्यूएशन प्रोग्राम को कंटिन्यू कर रहे हैं। जो बाइडेन बोल रहे हैं कि भाई जिन्होंने अटैक किया हम उनको छोड़ेंगे नहीं, वार्न किया, ये सारी चीज़ें जो चलती रहती है वो सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा बिजनेस पेज पे एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जिसके बारे में बात करेंगे। इंडिया ऑस्ट्रेलिया एम कर रहे हैं कि वो अर्ली हार्वेस्ट करें एक ट्रेड पैक्ट के बारे में। दिसंबर 2021 तक प्लानिंग है कि एक ट्रेड पैक्ट हो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। इनके अलावा इसमें फुल इकोनॉमिक एग्रीमेंट होगा जिसमें भारत के मिनिस्टर जो हैं, ट्रेड मिनिस्टर ऑस्ट्रेलिया और भारत की इन्होंने बातचीत करी और ट्रेड नेगोशिएशन पर डिस्कशन किया गया कि कैसे गुड्स एंड सर्विसेज के मामले में कैसे एक अर्ली अर्ली हार्वेस्टिंग जो है वो हो सकती है। और इसमें कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक कोऑपरेशन एग्रीमेंट को लेकर डिस्कशन किया गया दोनों की तरफ से। इससे पहले अगर आपने देखा होगा लगभग तीन वीक पहले ऑस्ट्रेलिया के जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे टोनी अबॉट, उन्होंने स्पेशल एनवॉय की तरह ऑस्ट्रेलिया के वो भारत में आए और इन्होंने बोला था कि भारत और ऑस्ट्रेलिया लॉन्ग स्टैंडिंग वैल्यू करते हैं अपने रिलेशन को और ट्रस्टेड पार्टनर की तरह कंसिडर करते हैं। और इसी कॉन्टेक्स्ट में कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक कोऑपरेशन एग्रीमेंट्स के बारे में दोनों कंट्रीज़ ने डिस्कशन किया कि हम लोग इसमें इनिशिएट करेंगे और इसमें कई राउंड्स की बातचीत हो चुकी है और आने वाले टाइम में जो कंसर्न है उनको भी रिसोल्व किया जा सकता है। तो इन्होंने बिजनेस, इंडस्ट्री और अदर स्टेक होल्डर से बातचीत करी और कंसल्टेशन किया गया और पोटेंशियल अपॉर्चुनिटीज़ क्या हो सकती है उनको लेकर भी डिस्कशन किया गया। तो यहाँ पर ये बोला गया कि ये, ये डेफिनेटली एंकरेज करेगा ट्रेड को, इन्वेस्टमेंट को और दोनों इकोनॉमीज़ को, दोनों कंट्रीज़ के लोगों को इसका बेनिफिट होगा। भारत के कॉन्टेक्स्ट में इसलिए इंपॉर्टेंट क्योंकि भारत ने regional economic regional economic comprehensive partnership या आर सी ई पी बोलते हैं इसको, उससे विड्रॉ कर लिया था और ऑस्ट्रेलिया अभी भी आर सी ई पी के अंदर है। ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, इसके अलावा साउथ कोरिया, जापान और चाइना, पांच कंट्री प्लस आसियान, पंद्रह कंट्री टोटल होगी आर सी ई पी में। तो इस तरह की छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन भी देख, देखते रहिए। तो आज के The Hindu analysis में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।